नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज चौवालीस वर्ष की महिला के पाम का आंसर करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इस हथेली पर शानदार दमदार योग मौजूद है, जो कि एक सूर्य पर्वत पर भी है और बुद्ध रेखा के साथ भी एक योग बहुत बेहतरीन बन रहा है। तो वीडियो को पूरा देखें। अगर आपकी हथेली पर ऐसे कुछ योग हुए तो आप भी बढ़ेंगे, बहुत पैसे के मालिक, देखते देखते ऊंचाइयों तक पहुंच जाएंगे। तो वीडियो से पहले कुछ चीज़ों को मैं क्लियर करना चाहता हूं। क्लियर करने की बात यह है कि अगर ये योग वैसी हथेली पर मौजूद हो जिस हथेली पर प्रॉपरली राजयोग कारक अवस्था हो और कोई टेंशन वाली बात नहीं हो, जीवन रेखा भाग्य रेखा सारा कुछ जबरदस्त हो, उसके जीवन पर अरबोपति बनने के योग है ये। लेकिन हाथ हाथ पर डिपेंड करता है। इस विषय पर मैं बहुत वीडियो में चर्चा कर चुका हूं कि क्या होता है ना कि अगर आप साधारण व्यक्ति हो, अगर आपके हथेली पर अच्छे योग बढ़ेंगे तो वो योग आपको उस जगह से ऊपर उठाएंगे। मान लो कि आप ऐसे समझो, मान लो कि आपके पिताजी दस रुपये कमाते थे और आपके हथेली पर कुछ यूनिक योग बन गए तो आप बीस रुपये कमाओगे, तीस रुपये कमाओगे, सौ रुपये कमाओगे। डिपेंड करता है कि वो योग कितना पावरफुल है। अगर आपके पिताजी हजार रुपये कमाते थे तो आप कमाओगे दो हजार, दस हजार, ऐसे कमाओगे। तो डिपेंड करता है कि आप कहाँ से आ रहे हो, आपकी क्या स्थिति है, आपकी क्या पारिवारिक स्थिति रही है। तो मैटर वही करता है। तो योग भी फल उसी हिसाब से करते हैं, समझ गए ना। तो इसीलिए ये चीजें ये समझनी होती है आपको कि आपका बेस कैसा है, आपका बैकग्राउंड कैसा है, कि वो योग आपको कितना फल दे पाएगा। तो इसीलिए ये चीजें देखनी आती आवश्यक है, जिसको मैं राजयोग से काउंट करता हूं। जो ज्यादा राजयोग कारक अवस्था है, हथेली पर अच्छे स्थिति मौजूद है, तो उस हथेली पर अच्छे फल मिलते हैं। तो ये देखना अति आवश्यक है। इसलिए यहां पर से ना इस चीजों को ज्यादा समझिए, उस चीज को समझिए मत कि योग कैसे, योग तो होंगे तो फल मिलेगा ही मिलेगा। जिस लेवल पर आप है उससे दूर तो आप जाएंगे ही जाएंगे, लेकिन अगर आपका लेवल ऊपर रहेगा ना तो आप बहुत ऊपर जाएंगे। तो वो आपके हाथ के लेवल से पता चल जाता है, समझ में वो चीज़ें आ जाती हैं। तो इस इस चीज़ पर पार्टिकुलरली मैं एक वीडियो बना दूंगा ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो ये योग जो इनके हथेली पर बन रहा है ना, ये बहुत गजब के योग है। अब ये योग है क्या? तो सूर्य पर्वत पे इनके बन रहा है प्रॉपर बहुत बड़ा ट्रायंगल, जो कि अच्छी खासी प्रॉपर्टी को देता है। साथ साथ money tringle भी हथेली पे मौजूद। और इनकी अभी आयु चल रही है चौवालीसवें वर्ष की। ये कंफ्यूज है अपने आयु को लेके, एक दो साल का डिफरेंस है, तो वो नॉर्मल है, चलता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो मैं उस हिसाब से प्रेडिक्शंस करूंगा कि आप चीज़ों को समझ पाएंगे।
तो अब दिखाता हूँ वो योग क्या थे, आपकी काफ़ी क्यूरियोसिटी हो रही होगी, उसके फल का भी चर्चा करूँगा मैं और इनके जीवन पर क्या फल आएगा, इनके क्वेश्चंस की तरफ भी चलूँगा। इनके क्वेश्चंस आगे को लेके ही है, ये पास्ट को पकड़ के नहीं चलना चाहती, आगे के विषय में ही जानना चाहती हैं बेसिकली आगे क्या होगा, जो होना था वो तो हो गया। तो चलिए कोई बात नहीं, आपको उसी के विषय में जानकारी मिलेगी। अब फिलहाल ये विदेश में है। तो देखिए सबसे बड़ी बात क्या है ना, इनकी स्ट्रांग ट्रायंगल जो कि इनके सूर्य माउंट पे बनी है, ये नॉर्मल अवस्था है ही नहीं। अब इससे होता क्या है, ट्रायंगल रहे, स्क्वायर रहे और इतना बड़ा रहे, तो बड़ा रहे तो प्रॉपर्टी के सुख को तो देगा, सर्टन जीवन पर तरक्की मिलेगी आपकी। आपकी तरक्की को भी मैं दिखाऊंगा जीवन रेखा से, क्लियर ही करता हूं। इनके आगे के विषय में ही क्वेश्चन था। अभी इनकी चौवालीसवें साल की आयु, अगर इनकी आयु को देखा जाए तो यहाँ पर चल रही है, तकरीबन पचासवें इक्यानवे वर्ष की आयु में फिफ्टी में बहुत बड़ी प्रगति का योग है, बहुत बड़ी। और ये तकरीबन पैंतालीसवें छियालीसवें के बाद इसका फल भी जीवन पर जरूर आएगा, ये जो आपके ट्रायंगल बने हुए हैं। तो ये तो बेहतरीन है ट्रायंगल। तो ये मेनली प्रॉपर्टी के सुख को देते हैं, प्रॉपर्टी पैसे से ही खरीदा जाता है। तो जीवन पर कुछ ऐसे पैसे आएंगे जो आप, आपने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। आपकी ज़िंदगी मध्यम गति से आगे बढ़ रही होगी, अचानक से कोई जुगाड़ लगा या अचानक से कोई चीज़ें लाइफ पर हो जाएंगी जिससे आपके पास पैसे आएंगे, ये कन्फर्म है, ये कन्फर्म है। ये एज एक संभावित एज मैं बता रहा हूँ, चूंकि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्लियर नहीं है, एक दो साल का डिफरेंस है, तो पचास में इक्यानवे इक्यावन वर्ष की आयु मान के चलिए आप, इसमें आपको बेनिफिट होगा। ये तो होगी पहली बात है। अब ये कितना परसेंट फल देगी, अर्लियर मैं चर्चा कर रहा था कि अगर हथेली के स्ट्रेंथ को देखना अति आवश्यक है, तो इनकी भी मैं देखूंगा। तो मैं प्रेडिक्शंस वैसे ही करता हूं ताकि हमारे प्रेडिक्शंस हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट रहे। अब दिखाता हूं मैं कि और क्या योग बन रहा था। तो जबरदस्त बुद्ध रेखा हथेली पर मौजूद, और ये बना दी money tringle. फिलहाल अभी इसमें ताकत नहीं है, और मैं ताकत की हमेशा बात करता हूं। क्यों बात करता हूं समझिएगा। बहुत से ऐसे लोग हैं ना जो इस कंफ्यूजन में रहते हैं कि रिक्शे वाले के हथेली पर भी तो लाइन रहता है और ठेला वाले के हथेली पर भी तो लाइन रहता है, जो बहुत गरीब है उनके हथेली पर भी तो लाइन रहता है, money tringle बनता है, भाग्य रेखा बनता है। तो इस बात का आंसर ना बहुत कम पामिस्ट कर पाते हैं, और करते भी तो जिलेबी की तरह घुमा घुमा के करते हैं, जिसका आपको समझ में नहीं आता मतलब। अब जिलेबी की तरह कोई भी चीज़ को घुमाया जाएगा तो आपको उसका क्या मतलब समझ में आएगा। कहीं ना कहीं अपने आप को आप सांत्वना देंगे कि चलो उसके जीवन पर नहीं आया, हमारे जीवन पर तो आ ही रहा है, समझ रहे हैं ना। लेकिन यहाँ पर सच्चाई ये है, लॉजिकल बात ये है कि उसमें होता क्या है कि उसके लाइन में ताकत ही नहीं रहता। तो जो पहले से मृतक अवस्था में वो क्या आपको फल देगा। तो कभी भी तीन अवस्था होती है, बाल्य, युवा और मृतक। तो युवा अवस्था में ज़्यादा फल दे पाएगी। तो युवा अवस्था की ही मैं बात करता हूँ, उसमें ताकत कितना है, उसमें पोटेंशियल कितना है, वो फल कितना देगा। तो नो डाउट उनके हथेली पर योग रहता होगा रिक्शा वाला कि या वो बहुत गरीब है जो सक्सेस नहीं पा पा रहा है, लेकिन उसके लाइंस में ताकत नहीं होता होगा, ये भी गारंटी है।
तो वही वाली बात होती है। तो फिलहाल अभी इसमें क्या है ना, ताकत नहीं है फिलहाल, लेकिन ये बन बहुत ज़बरदस्त रही है और बन बहुत एक्यूरेसी के साथ रही है, क्योंकि पता चल जाता है ना कौन सी लाइन बनने वाली है, किस हाथ पे बनने वाली है, ये चीज़ें पता चल जाती हैं। कैसे कोई टीचर देख के किसी बच्चों को बोल देता है कि तुम बहुत आगे बढ़ोगे, तुम बहुत बड़ा काम करोगे, भले ही उस बच्चे ने उस समय तक कोई अचीवमेंट नहीं पाया होता है, क्योंकि उसके पोटेंशियल को देखा जाता है, आईक्यू लेवल को देखा जाता है, उसमें क्या क्षमता है उस चीज़ को देखा जाता है। तो इस हथेली पर ये लाइन डेवलप करना बहुत बड़ी बात है और ये बन रही है और ये बनेगी और ये आपको फल देगी। तो ये दो मेनली अवस्था थी जिस जो आपके ज़िंदगी को ही चेंज कर देगा पूरी तरह से, नो डाउट। तो ये तो हो गई पहली बातें इनके हथेली पर, जो इनके हथेली पर अच्छे योग डेवलप्ड थे। अब बात करता हूँ उनके प्रश्नों की तरफ। तो देखिए अभी आपकी ज़िंदगी तो ऐसे ही मुझे चलते हुए दिख रही है, चौवालीसवें वर्ष के बाद भी कोई दिक्कत नहीं, इसके पहले भी आपकी जीवन रेखा स्मूथ ही थी। हाँ, अर्लियर आपकी दिक्कतें रही होंगी जीवन पर, ये चीज़ें मुझे पता चली लाइफ के स्टार्टिंग फेज में, क्योंकि बृहस्पति भी हल्की डाउन प्रतीत हो रही थी। अब काफ़ी इंडिपेंडेंट है सोच को लेके आप, तो जो मन में आएगा वही करेंगे, ये तो एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। ये तो ऐसे इंसान ऐसे ही होते हैं। प्रारंभिक समय में दिक्कतें रही होंगी तो विशेष चर्चा नहीं करूंगा, बस एक बता रहा हूँ आपकी इक्कीस में बाईस में भी कुछ तरक्की थी, ये कंटिन्यू आपके अट्ठाईस में तीस में तक थी, लेकिन फिर आपके देख लो तीस में के बाद कुछ राहु लाइन भी मुझे दिखा था, छत्तीस में अड़तीस में और तकरीबन आप मान लो चालीस में भी कोई दिक्कतें थी। तो ये सब दिक्कतें जीवन पर चल रही होंगी और ये दिक्कत ज़्यादा आपको फील हो रही होगी क्योंकि एक तो बृहस्पति गड़बड़ थी, दूसरी आपकी फेट लाइन ना यहाँ पर से मोटी थी इस पाम के हिसाब से, तो बहुत ज़्यादा आपको भाग्य का फल नहीं मिला होगा, फिफ्टी परसेंट इस भाग्य का फल आया होगा, फल तो अवश्य आया होगा। तो चलिए इस ये पीछे की बातें इसको वहीं ख़त्म करते हैं, जो मुझे बताना था मैंने आपको बता दिया, क्योंकि ये बहुत जानना नहीं चाहती और मैंने इनको फ़ोन पे भी बताया था और मैसेज में भी बताया था कि ऐसे ऐसे दिक्कतें रही होंगी, तो ये बोला जी हाँ दिक्कतें थी बट मैं जानना नहीं चाहती। तो चलिए कोई बात नहीं, जख्मों को खुरेदते नहीं, कोई लोग जानना चाहते तो उसमें मैं बहुत अच्छे तरीके से एलोबरेट करता हूँ, जो नहीं जानना चाहते उसको मैं चर्चा भी नहीं करता। एक विश्वास दिलाने के लिए ओवरव्यू आपको ज़रूर दिया जाता है हमारे द्वारा कि क्या चीज़ें हुई होंगी। तो समय ठीक नहीं मुझे दिख रहा था बहुत अच्छा। तो उसके बाद का मैं अगर आपको बताऊं तो आगे की ज़िंदगी, तो इक्यावन वर्ष से इनकी बहुत अच्छे योग दिख रहे हैं, आगे की ज़िंदगी आपकी मस्त मक्खन है। अर्लियर भी आपकी कुछ समय तरक्की मुझे दिखी थी आपके बीसवें वर्ष के बाद, अब उसके बाद इनका जो है ना इक्यावनवें वर्ष के बाद बहुत अच्छी तरक्की मुझे इनके तली दिखा रही है और बहुत ज़बरदस्त तरक्की। यहाँ से भी एक ट्रायंगल बन रहा है और आगे भी एक ट्रायंगल बना हुआ है। तो जीवन का लास्ट पीरियड बहुत ही अच्छा बीतता है और व्यक्ति अपना प्रॉपर्टी वगैरह बना पाते हैं भाग्य से। एक मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, भाग्य से, नसीब से ये बना पाते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये इनके आगे के विषय में कुछ जानकारी थी। अभी इनके हथेली के का मैं पूर्णतः एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा, जो भी छोटे बड़े डाउट्स है उसको भी मैं खत्म करूंगा। अब बात आती है कि इनके हथेली पर ये राजयोग कारक जो अवस्था बनी हुई है, जो आपके ट्रायंगल है, जो आपके money tringle बने हुए हैं, इसका क्या बेनिफिट आएगा आपको और कितना बेनिफिट आएगा। तो उसके लिए आपके हथेली का बेसिक को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी बेस मुझे क्या बता रही है।
तो मूलतः शुक्र भी बहुत ज़बरदस्त, मंगल भी अच्छा, बृहस्पति में थोड़ी दिक्कतें थी तो पारिवारिक समस्याएँ बहुत ज़्यादा रही होंगी जीवन पर। और आपकी सैटर्न देखो, सैटर्न भी ठीक है, सन मरकरी भी अच्छा है, मंगल भी अच्छा है, चंद्रमा भी अच्छा है। लेकिन क्या होता है ना, जैसी इनकी हथेली है ना, बहुत नॉर्मल परिवार में जन्म लेने के बाद आज ये जहाँ भी है अपने मेहनत के दम पर है, इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। तो हथेली तो आपको ऊपर ही बढ़ा रही है, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो 55 परसेंट राजयोग का फल आ रहा है, नो डाउट 55 परसेंट। इस केस में व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने जीवन को अच्छे तरीके से बिता ही लेते हैं। तो इस राजयोग का जो फल आएगा ना, इनके जो ट्रायंगल्स बने हुए हैं, मनी ट्रायंगल्स जो बने हुए हैं, इसका 60 परसेंट जीवन पर फल आएगा, जो कि बहुत होता है, बहुत ज़्यादा। ये बहुत ही अच्छे तरीके का घर मकान बना पाएंगी, कुछ पैसे इनके पास आएंगे जिनसे इनको तरक्की होगी, और ये जमा करने वाली महिला है। तो ये इनके कुछ क्वेश्चंस थे जिसका मैंने उत्तर किया। अभी इनके तरीका मैं जनरल एनालिसिस ही कर रहा हूं, तो 55 परसेंट राजयोग का फल आ रहा है। अब थंब पर विचार करता हूं तो स्ट्रांग व्यक्तित्व, स्ट्रांग व्यक्तित्व, इच्छा शक्ति भी प्रबल, तर्क शक्ति भी अच्छी, और डिजायर्स के बहुत ज़्यादा योग अच्छे बने हुए थे। इनकी सेकेंड फैलेंज भी बड़ी है। जब आपकी सेकेंड फैलेंज बड़ी होती है ना, आप जल्दी हिम्मत नहीं हारते, आप बहुत हिम्मती होते हैं अंदर से, इसमें कोई संदेह नहीं है। दो लाइन मौजूद अपने जीवन पे जो भी आज आप है, जो जिस भी मुकाम पर है, अपने दम पर है। इच्छा शक्ति भी प्रबल है, तर्क शक्ति भी अच्छी है, स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रही है आपका थंब। ऐसा इंसान झुकता नहीं है कभी, ऐसा इंसान झुका देता है लोगों को, बट झुकता नहीं है। तो थंब बहुत शानदार आपका। उसके बाद समझदारी, तो समझदार अच्छी है, लेकिन प्रारंभिक समय में बहुत सी ऐसे निर्णय ली गई होंगी जिसकी वजह से आपको तकलीफों का सामना करना पड़ा होगा। तो अच्छे डिसीजन मेकर आप नहीं है, और ये प्रारंभिक समय में ज़्यादा परेशान करती है, तीसवें वर्ष की आयु तक तो बहुत ज़्यादा। फिर बात करता हूँ इनकी फिंगर के बीच में गैप, तो ना चाहते हुए भी पैसे खर्च होंगे, लेकिन अपने ऊपर ये ऐसे कंजूस प्रवृत्ति के इंसान होते हैं ये लोग। और बृहस्पति फिंगर बड़ी तो ईगो हट की प्रॉब्लम रहती है बहुत ज़्यादा, दूसरी की बातें बहुत जल्दी लग जाएंगी, और फिर थंब बहुत स्ट्रांग है तो इंसान कहीं ना कहीं उस रास्ते को ही छोड़ देगा, उस जगह को ही छोड़ देगा। तो ये एक चीज़ मैं देख रहा हूँ आपकी बृहस्पति से। बाकी जिस भी ईश्वर को आप मानते हैं उसके प्रति आपकी अच्छी खासी धार्मिक आस्था है। और सीधी बात देखो तो आपकी इंट्रोवर्ट बाई लाइन, तो ऐसे व्यक्ति ज़्यादा किसी से घुलते मिलते नहीं है, अपने काम पर ध्यान रखते हैं, और खड़ी लाइन हथेली पे मौजूद है। इस केस में इंसान दिल के बहुत अच्छे होते हैं। हाँ, चूँकि ये लाइन ज़्यादा मौजूद है तो कभी कभार आपको कमज़ोर भी कर सकती है लाइंस, और कभी कभार आप अंदर से पैनिक भी हो सकते हैं, नर्वस भी हो सकते हैं, और थोड़े इंट्रोवर्ट पर्सनालिटी भी आपकी आ सकती है। अब देखो मैं शूरी, तो शूरी फिंगर इनकी बहुत अच्छी है, कहीं ना कहीं इधर टिंड की हुई है, तो अपने टैलेंट से आप पैसा कमाएंगी और उस टैलेंट से आप आगे भी लाइफ में बढ़ेंगे, आपको धन भी आपके जीवन पे आएगा। तो सूर्य लाइन बहुत अच्छी, सूर्य लाइन नहीं, सूर्य आपकी फिंगर बहुत अच्छी है जो कि आपको हिम्मती भी बना रही है। बुध फिंगर छोटी रहने के बाद इंसान को निर्णय लेने में बहुत परेशानी होती है, अंदर से नर्वस फील करते हैं ये लोग, लेकिन बुध हल्की टिंड कर रही है तो बिजनेस प्रॉस्पेक्ट से चीज़ें अच्छी समझ में आ रही है हमें। ऐसे लोग व्यापार कर सकते हैं, व्यापार में तरक्की को भी पा सकते हैं।
तो ये तो होगी फिंगर के विषय में कुछ बातें। प्रारंभिक समय में बृहस्पति बहुत स्ट्रांग नहीं था तो पारिवारिक समस्याएँ बहुत ज़्यादा रही होंगी जीवन पर, ये चीज़ें मैं पूर्णतः देख पा रहा हूँ। बाकी अभी बृहस्पति ठीक है, कुछ उपाय भी मैं आपको दे दूंगा रेमेडीज़। और बाकी बृहस्पति पे खड़ी लाइन्स है तो इंसान सेवा भावी होते हैं, ईमानदार होते हैं और कहीं ना कहीं इज्जत करने वाले होते हैं, मान सम्मान लोगों को देने वाले होते हैं, जो भी इनके बड़े होते हैं, गुरुजन होते हैं। तो बृहस्पति इनकी यहाँ से अच्छी, घर से बाहर का वैल्यू, मान सम्मान, घर में यश प्राप्ति में कमी कराता है ये। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी मेहनती, मेहनत का फल भी इनको मिल जाएगा सिक्सटी परसेंट के राउंड, नो डाउट, इसमें कोई संदेह नहीं है। और इनकी सैटर्न रेखा जीवन के लास्ट तक इनकी सैटर्न रेखा मौजूद है। एक तो विदेशी धरती से धन लाभ को लेके है जो कि इनको हो रही है, और आगे एक और ब्रांचेस खुले हुए थे इस केस में व्यक्ति को लास्ट टाइम तक भी पैसे की ज़्यादा दिक्कतें नहीं होती, भाग्य का अच्छा खासा सपोर्ट जीवन पर मिलता है इस केस में। और लाइन ऑफ एजुकेशन बनी हुई है तो बेसिक नॉलेज की कोई कमी नहीं है, व्यक्ति बहुत नॉलेजेबल होते हैं बेसिक नॉलेज को लेके। और स्ट्रांग स्ट्रांग इनके हथेली पर ट्रायंगल बना हुआ है। अभी मैं इसको और क्लियर कर दूं, ये देखिए, ये इनका ही पिक है, देखो इसमें एकदम स्पष्ट रूप से है और इसकी इनको बहुत ही अच्छी फल आ रही है जीवन पर, इसमें कोई डाउट नहीं है। और सैटर्न रेखा कितनी बेहतरीन बनी हुई है इनके जीवन के लास्ट में, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी बनी हुई है। और इस ट्रायंगल का ना इनको प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग ही फायदा आएगा और कुछ पैसे आएंगे अनसर्टेन, जिस पैसे का इनको उम्मीद नहीं होगा, जिसके रिगार्डिंग ये बहुत तरह तरह के काम कर पाएंगी। और इस money tringle की मैं बात कर रहा था, स्ट्रांग money tringle हथेली पर डेवलप कर रहा है। और ये फेट लाइन मोटा का मैं बात कर रहा था, जिसके रिगार्डिंग इनको बहुत ही अच्छे फल नहीं आ पाए होंगे। अड़तीसवें आयु के बाद इनको अच्छे फल आते हुए दिख रहे इनके जीवन के अड़तीसवें साल के बाद। तो इस तरह से ये बातें हो रही थी हमारे द्वारा, तो ये चीज़ें आप समझ गए। और इनकी सूर्य और बुध बहुत ज़बरदस्त और खड़ी लाइंस मौजूद, इंसान बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, तेज तर्राक होते हैं, चीज़ों को समझने के लिए, करने के लिए इसमें कोई संदेह नहीं है। दिमाग के बहुत तेज़ विवेक से काम करते हैं, बुद्धि विवेक से। तो सूर्य बुध आपका अच्छा, बाकी मंगल ज़बरदस्त। तो देखिए क्या होता है ना कि बृहस्पति अगर आपकी तंग रहे ना और थोड़ी लापरवाही अगर आप बरतो, बुध फिंगर आपका छोटा रहे, तो कुछ स्वास्थ्य की परेशानी भी ये दर्शाता है। तो हो सकता है कुछ स्वास्थ्य की परेशानी आपको चल रही हो, लेकिन मंगल इतना बढ़िया है ना कि आप हमेशा चलते फिरते रहोगी, स्वास्थ्य की कोई बहुत ज़्यादा परेशानी आपको परेशान नहीं कर पाएगी। हाँ, टेंशन रहेगा बना हुआ, क्योंकि टेंशन के लाइन बने हुए हैं हथेली पर, तो बस उस टेंशन को भूल जाइए, अपने हेल्थ का केयर करिए, कोई विशेष दिक्कत आपको नहीं होगा, होगा भी तो वो जल्दी ही रिकवर कर लेंगी आप। मंगल बहुत अच्छा और मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग तो यही वाले हो गए, बहुत ज़बरदस्त। और आगे भी एक बनी हुई थी लेकिन इसका कोई बहुत बेहतर फल नहीं मिला होगा क्योंकि इधर से लाइन आई थी। तो तकरीबन पैंतालीसवें वर्ष के बाद, या मान के चलो अड़तालीसवें वर्ष के बाद बहुत ही अच्छे योग डेवलप्ड है हथेली पर, आपको अच्छा खासा प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा जीवन पर। मंगल की स्थिति भी शानदार, एनर्जेटिक है, स्वस्थ जीवन व्यतीत करेंगे, लड़ लेंगी।
और चंद्रमा प्रधान है और विदेशी धरती से धन लाभ के लाइंस भी हथेली पर मौजूद है। दोनों ही केस में व्यक्ति को विदेश से धन लाभ होता है, ये इनको हो भी रहा है, आगे भी होगा। चंद्र प्रधान हो तो विदेश से संबंध ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ये तो होता ही होता है। चंद्रमा अच्छा है तो इंसान दिमाग को शांत भी रख लेंगे, अच्छे इंसान है, कभी किसी के विषय में गलत सोचना इनकी कोई नेचर में नहीं है। तो चंद्रमा बहुत ज़बरदस्त, पानी से, खाना से, इन चीज़ से जुड़ा हुआ कार्य में आपको हमेशा तरक्की मिलेगी। तो चंद्रमा बेहतरीन विदेशी धरती धन लाभ के योग भी आ रहे थे और शुक्र भी बड़ी ज़बरदस्त। लेकिन शुक्र पर ये मोटे मोटे लाइंस जो आपको दिख रहे हैं ना, ये कहीं ना कहीं आपको प्रारंभिक समय में सामाजिक या वैवाहिक ले लो, इसमें परेशानी को इंडिकेट करते हैं पैंतीस वर्ष तक तो बहुत ज़्यादा, तो इसलिए इनको ये प्रॉब्लम्स आई होंगी। बाकी शुक्र प्रधान था तो लाइफ टाइम सोचने की आवश्यकता नहीं है आपको, ज़बरदस्त ज़िंदगी निकल जाएगी आपकी। और शुक्र बहुत ज़बरदस्त है तो लग्जरी का सुख मिलेगा, और शुक्र बढ़िया है तो फिर लाइफ टाइम व्यक्ति को विशेष दिक्कतें नहीं होती, होती भी तो वो खत्म हो जाती है। और प्रॉपर लग्जरी के लाइन हथेली पर मौजूद है तो मिलेगा मध्यम स्तरीय सुख। मंगल भी ओवर पराक्रमी आपको बता रहा, ओवर पराक्रमी इंसान है आप, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। थंब भी स्ट्रांग है तो व्यक्ति झुक तो सकते ही नहीं। और बाकी खड़ी लाइन मंगल पर दिख रही है, टेंशन की लाइन है, व्यक्ति ज़्यादा सोचते हैं, ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं कभी कभी, तो टेंशन लेने के नेचर को ये दर्शा रही है। बाकी मंगल बहुत अच्छी इंसान को ओवर पराक्रमी बना रही है, ज़बरदस्त। फिर देखो इनके तली पर इनकी जीवन रेखा, बेहतरीन जीवन रेखा, पचहत्तर प्लस की आयु, दीर्घायु और स्वस्थ जीवन। हल्की फुल्की स्वास्थ्य की परेशानी होती है कभी कभी, आपके लापरवाही से भी वो चीज़ें हो जाती हैं, तो लापरवाही ना करें। प्रारंभिक समय में कुछ प्रगति दिखी थी, लेकिन राहु लाइन भी समय समय पर हल्का हल्का साथ था तो दिक्कतें रही होंगी। अभी जो आपका समय चल रहा है बाकी बहुत स्मूथ चल रहा है। इक्यावन वर्ष, फिफ्टी वन ईयर्स से आपकी अच्छी तरक्की है, फिर कंटिन्यू ये बनी हुई है। यहाँ पर एक ट्रायंगल भी था और ये भी एक बड़ा ट्रायंगल मुझे मौजूद हो रहा है, जो कि मैंने दूसरे पिक से दिखाया था आपको। तो स्ट्रांग प्रगति के योग हथेली पर मौजूद व्यक्ति को प्रगति अवश्य कराते, इक्यावन वर्ष से आपको अच्छी तरक्की आपके जीवन पर देखने को मिलेगी। और माइंड रेखा अच्छी है, दिल दिमाग की तो ये क्या है ना, तंदुरुस्त तो है ही, साथ साथ बहुत इंडिपेंडेंट भी हैं आप, जल्दी किसी का सुनेंगे भी नहीं। माइंड रेखा पे कोई दबाव नहीं, स्ट्रांग माइंड रेखा है, हार्ट लाइन भी काफ़ी शानदार। तो व्यक्ति अपने काम को भगवान के समान समझते हैं और अपने काम को बहुत ही ईमानदारी से करते हैं। बैलेंसिंग डिस्टेंस बहुत अच्छी है, व्यक्ति दिल दिमाग से बहुत तंदुरुस्त, जल्दी टेंशन लेते ही नहीं, लेकिन टेंशन होता है तो करेंगे क्या, थोड़ा बहुत तो लेना पड़ता है ना, लेकिन जल्दी ये लोग टेंशन नहीं लेते। माइंड रेखा हार्ट लाइन बहुत ही अच्छी इनके तले पे मौजूद है। और फेट लाइन मोटी थी, बहुत अच्छा फल नहीं मिल पाया होगा, अड़तीसवें वर्ष से अच्छा फल दिखा, फिर जीवन के लास्ट तक ये मौजूद है। अभी आपकी सैंतालीसवें वर्ष की आयु चल रही है, अब इसको मैं थोड़ा और क्लियर कर देता हूँ। ये इनके दूसरे पिक से क्लियर है। तो यहाँ से भी इनकी फेट लाइन बहुत शानदार होकर चल रही है और मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग तो बहुत ही ज़बरदस्त इनके तले पर मौजूद है। तो इसमें व्यक्ति को प्रॉपर्टी का साथ ज़रूर मिलता है और लास्ट तक फेट लाइन अच्छी है। थोड़ी सी इनकी दिक्कत हो सकती है, लेकिन नहीं, वो दिक्कत भी नहीं होगी, फेट लाइन मैनेजेबल है, चलिए बहुत अच्छा और जीवन के लास्ट तक मौजूद है। और फिर देखो इनके तले पर कुछ बुद्ध रेखा, ये बुद्ध रेखा कंप्लीटली बन रही है, स्ट्रेंथ वाली आएगी तो बहुत बेनिफिट देगी।
सूर्य पे दो लाइंस भी मौजूद है तो व्यक्ति को कम मेहनत में ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। बेसिक नॉलेज भी आपकी काफ़ी अच्छी है तो धरातल की नॉलेज भी काफ़ी अच्छी होती है। और यहाँ से भी एक लाइन डेवलप कर रही है सूर्य रेखा के पास, तो ये भी कहीं ना कहीं आपको बहुत बेनिफिट देगा। तो आगे की ज़िंदगी आपकी बहुत शानदार मैं देख पा रहा हूँ। इस योग का आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट आएगा आपके जीवन पर, इसमें कोई डाउट नहीं है। और प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग ही आएगा। बुध पे आपकी खड़ी दो लाइन मौजूद है तो इंसान बहुत तेज तर्राक होता है। तो ये हो गई इनके हथेली के कुछ बेहतरीन बातें। और बाकी ये विदेशी धरती से धन लाभ की तरफ तो इशारा कर ही रही थी। इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ जो कि तकरीबन आपके सत्तरवें वर्ष के बाद एक्टिवेट है। और फेट लाइन, सूर्य रेखा, फेट लाइन और सूर्य पर्वत पर बड़े अच्छे योग, वो भी परिचय करा ही रही है कि व्यक्ति को फायदा होता ही होता है। कुछ नेगेटिव एक्सपेंस के योग थे जो कि आपके सैंतीसवें साल में बन रहे थे, उसका कुछ दिक्कत आया होगा। ये इतनी ताकतवर नहीं है कि आपको बहुत परेशानी दे दे, लेकिन हाँ इसमें थोड़ी सी नेगेटिव एक्सपेंस हुई होगी। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।